आज के इस चैप्टर में हम जानेंगे कि email account कैसे बनाया जाता है। तो मेरे टास्क बार में यहाँ पे गूगल क्रोम पिंड है, वन टू थ्री फोर फाइव पाँचवें नंबर पे है। मैं विंडोज़ प्लस फाइव दबा दूंगा और गूगल क्रोम अपने आप ओपन हो जाएगा। इसके बाद मैं विंडोज़ शिफ्ट एन दबा दूंगा तो ये इनकॉग्निटो मोड में ओपन हो जाएगा। अब इनकॉग्निटो मोड क्या होता है ये कभी लेटर ऑन हम डिस्कस करेंगे। आज हमें email account बनाना है तो मैं कर दूंगा यहाँ पे जीमेल लिख के कर दूंगा एंटर। और ये कह रहा है कि अब इंटरनेट नहीं है, तो आप भी इस बात का ध्यान रखेंगे कि आपका कंप्यूटर में या आपके लैपटॉप में या जो भी डिवाइस है इंटरनेट प्रॉपर चलते रहना चाहिए। चलिए मैं फिर से रिलोड करता हूँ इसको और थोड़ा इंतज़ार करते हैं और फिर खुल जाता है। मैं इसी पे क्लिक करता हूँ अब और फिर हमारा ये पेज ओपन हो गया। मैं सीधा सीधा आऊँगा क्रिएट अकाउंट पे, तो यहाँ पे बोल रहा है पर्सनल यूज या फिर बिजनेस। मेरा पर्सनल है इसलिए मैं पर्सनल यूज़ पे क्लिक कर दूंगा। बोल रहा है नेम बता दो, तो नेम के लिए कुछ भी मैं लिख देता हूँ, लर्निंग पर्पस लिख देता हूँ, L E A R N I N G learning. Last name optional है, मैं इसको छोड़ देता हूँ। लर्निंग का स्पेलिंग सही है हो तो सही, ना हो तो सही, हमको क्या फ़र्क पड़ता है। चलिए कह रहा है महीना, मैं डाल देता हूँ जनवरी। डे में कह रहा है तो डाल देता हूँ एक, और ये कह रहा है ईयर बताइए तो मैं डाल देता हूँ उन्नीस सौ सैंतालीस। ये पूछ रहा है जेंडर, कह देता हूँ कि मैं मेल ही हूँ। बोल रहा है यूज़र नेम बताइए, तो मैं यहाँ पे क्या डाल दूँ, L E A learn, learning ही डाल देता हूँ मैं यहाँ पे भी। और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। ये कह रहा है that user name is taken try to another, मतलब ये पहले से बना हुआ है, तो मैं जीरो जीरो वन करके एंटर मारता हूँ तो ये भी कह रहा है बना हुआ है। ये कह रहा है ये दो अवेलेबल है, आपको चाहिए तो ठीक है। मैं बोल देता हूँ कि नहीं, मेरे को तो उन्नीस सौ सैंतालीस चाहिए। और जैसे ही हम्म, ये भी टेकन है तो मैं टू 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 ले लेता हूँ। ओ नो, ये क्या मजाक है, ये ले लो। इस पर मैं कर देता हूँ एंटर, तो ये ले लिया, लेकिन मैं क्या डाला अब मुझे भी नहीं पता है। कोई बात नहीं, बोल रहा है कि पासवर्ड डाल दो, तो मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। क्या मैं पासवर्ड डालूंगा आपको नहीं बताऊंगा। आप अगर नाराज़ हो जाते हैं मुझसे तो आप भी अपना पासवर्ड मत बताना मेरे को, बात हिसाब बराबर हो जाएगा। नेक्स्ट बटन पर मैं क्लिक कर देता हूँ अब, और फिर कह रहा है फ़ोन नंबर बताओ। मैं फ़ोन नंबर नहीं दूंगा, फ़ोन नंबर तो देने पड़ेगा मेरे को लग रहा है। कोई बात नहीं, जब ये फ़ोन नंबर मांग रहे हैं तो हम दे देते हैं संतानवे बावन चौंसठ चौंसठ बयासी। मज़ा नहीं आ रहा है।
कोई बात नहीं, दे देते हैं, बाद में बदल देंगे, डिलीट कर देंगे। आएगा अब मेरे मोबाइल पे ओटीपी, और जैसे ही मेरे मोबाइल में ओटीपी आ गया है, ओटीपी मैं डाल दूंगा zero five six six five five, enter कर दिया। जैसे ही ओटीपी मैंने डाला है, कह रहा है रिकवरी ईमेल, कुछ नहीं चाहिए भाई, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, सब ठीक है। हाँ, मैं फ़ोटो खींच लेता हूँ। फ़ोटो खींचने के लिए विंडोज़ शिफ्ट एस कर दिया। जैसे ही विंडोज़ शिफ्ट एस मैं दबाया तो ये आ गया स्क्रीनशॉट खींचने के लिए। अब मैं इसको क्लिक इस पे करूँगा और सेव करके यहाँ पे रख लूँगा। ये मोबाइल नंबर हमारा है, लेकिन आप बार-बार फ़ोन करके परेशान मत करिएगा, हमारे निजी जीवन में भी बहुत काम होते हैं। चलो भाई, इसको कर देता हूँ मैं ऐसे। नेक्स्ट बटन पे मैंने क्लिक कर दिया। अब ये पता नहीं रामायण महाभारत कुछ कह रहा होगा, मेरे को नहीं लेना देना है इससे। मैं नेक्स्ट बटन पे सीधा, सॉरी, एग्री बटन पे क्लिक करूँगा और मेरा email account बन करके रेडी हो चुका है। तो अब email account बन के मेरा रेडी हो गया है। अब जो भी करना है मैं करता रहूँगा, लेकिन अभी मेरा कुछ करने का मर्जी नहीं है। गिटहब बताने के लिए ईमेल बताना मेरे को लग रहा था कि बता देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है आप कहेंगे कि आप में से कितनों को ना आता email account, तो इसलिए मैंने email account बनाना बता दिया। चलिए मिलते हैं कभी।